हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, निफ्टी ने फ्राइडे के सेशन में बहुत ही बेहतरीन क्लोजिंग दी 137.90 पॉइंट्स की। बाजार अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है अब। बाजार ओवरऑल 18,887 का ऑल टाइम हाई लगाया था, जिससे बाजार अब बिल्कुल 40-50 पॉइंट दूर है और मोस्ट लाइकली बहुत ही जल्द बाजार यहाँ पर अपने ऑल टाइम हाइज लगाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि मंडे को ही देखने को मिल जाए या फिर अगले हफ्ते देखने को मिल जाए। अगले हफ्ते होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि अभी ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स का भी सपोर्ट मिल रहा है, सहारा मिल रहा है, तो यहाँ से बाजार बहुत बढ़िया कर सकता है। दोस्तों, बाजार में जब भी देखिए बहुत अच्छी तेज़ी होती है तो फिर एक सब सबके ज़बान पर एक वर्ड आता है, वो होता है बुल रन, कि बाजार के अंदर एक बहुत बढ़िया तेज़ी है, राइट। बिल्कुल है, इसमें कोई दोहराई नहीं। लास्ट एक महीने के अंदर अगर बाजार को आप देखेंगे चार परसेंट तक बढ़ा है। लास्ट छः महीने में ओवरऑल बाजार ने जो स्मूथ रिकवरी दिखाई है वो अपने आप में बहुत शानदार है, राइट। और अब होता क्या है ना, जब भी देखिए बाजार के अंदर एक अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिलता है, बुल रन आता है, तो फिर काफ़ी नए इन्वेस्टर्स भी ऐड होते हैं। लेकिन नए इन्वेस्टर्स करते क्या है, नए इन्वेस्टर्स के लिए सबसे बड़ी हम कह सकते हैं भूल यही है कि पेनी स्टॉक्स को ले लेंगे, ख़राब कंपनीज को ले लेंगे। बुल मार्केट एक ऐसा मार्केट होता है जहाँ पे ख़राब कंपनीज भी चलती है, अच्छी कंपनीज दौड़ती है और बहुत अच्छी कंपनीज उड़ती है। ये तीन टाइप होता है, राइट। तो हमको उन कंपनीज के बारे में ही बात करनी है जो कम से कम अच्छी हो या फिर बहुत अच्छी हो। क्यों पेनी स्टॉक के ऊपर बात नहीं करनी है? क्योंकि याद रखिए पेनी स्टॉक बुल मार्केट में चल जाएगा, मैं आपको कह रहा हूँ चल जाएगा, रिटर्न्स दे जाएगा, लेकिन याद रखिए कब उसका टॉप बना और उसके बाद जिस तेज़ी से वो नीचे आएगा, और अगर आपने गलती से सबसे टॉप पे ले लिया, मैं आपको कह सकता हूँ कि उसके बाद आप फंस जाएंगे और कब वो लेवल्स आएंगे किसी को नहीं पता। तो ये बात ध्यान रखिए कि बुल मार्केट के अंदर सबसे पहला जो वो कहते हैं ना डूज एंड डोंट्स, तो पहला डोंट यही है कि कभी भी पेनी स्टॉक को मत लीजिए, कभी भी एक ख़राब कंपनी को मत दीजिए, कभी भी देखिए छोटे प्राइस को देख के ज़्यादा शेयर्स लेने के लालच में कभी ना फंसे। सिंपल रीज़न है कि यहाँ पर वो जब बाज़ार में तेज़ी होगी तब तो चल जाएगा, लेकिन जब बाज़ार में गिरावट चालू होगी तो फिर दोस्तों आपका जो पैसा है वो याद रखिएगा कि वहाँ पे अटक जाएगा, ना आपको वो रिटर्न देगा, सिर्फ नुकसान देगा, और हो सकता है कि फिर आप में बेचने की भी ताकत ना हो। तो ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है, राइट। हम उन्हीं कंपनीज के बारे में बात करेंगे जो अच्छी है विद रीजन। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि रीज़न पता होना चाहिए इस कंपनी को बाय करने के पीछे, ठीक है। ये कोई रिकमेंडेशन वाला वीडियो नहीं है, जस्ट एक फॉर नॉलेज पर्पज है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो पहली कंपनी ज़रूर रिटर्न से काफ़ी लोग समझ चुके होंगे, नाम है इसका बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस क्यों बात करना ज़रूरी है ये आपको समझना पड़ेगा। देखिए सबसे ज़रूरी बात क्या है, बजाज फाइनेंस एक पूरी लेंडिंग कंपनी है, ठीक है। लेंडिंग कंपनी भी है, कंपनी कुछ जैसे पैसा आप जाए तो डिपॉजिट्स भी करवा सकते हैं, वो सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है।
लेकिन लेंडिंग बिजनेस दोस्तों कब चलता है? लेंडिंग बिजनेस तब चलता है या फिर कह सकता हूँ तब बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है जब एक कंज्यूमर के पास या फिर एक कस्टमर के पास हाथ में पैसा हो। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? मनी। अगर पैसा ही नहीं होगा तो वो क्या करेगा? वो लेन कुछ खरीदारी करने से पहले उसको ये तो सोचना पड़ेगा ना कि हाँ मेरे पास पैसा है कि नहीं पैसा है। लेकिन क्योंकि देखिए जब से बजाज फाइनेंस आया है, एक जो सबसे बढ़िया काम किया है वो है इंस्टॉलमेंट, राइट। आप इंस्टॉलमेंट्स में पैसा जमा करवा सकते हैं। और ये बात ध्यान रखिए, जब एक कस्टमर के पास पैसा आना चालू हो जाता है तो वो महंगी चीज़ें खरीद लेता है इंस्टॉलमेंट पे। और ये बिल्कुल याद रखिए, एक बड़ा रीज़न है बजाज फाइनेंस को पिक करने का। क्यों? बिकॉज सबसे अच्छी बात क्या है कि अभी आपको रेपो रेट के अंदर बहुत बढ़ोतरी देखने को नहीं मिल रही है। इसका मतलब ये है कि जो इंटरेस्ट रेट्स है वो बहुत ज़्यादा हायर नहीं है। दूसरी बात क्या है कि जो जीडीपी का आंकड़ा निकल के आ रहा है वो काफ़ी फेवर में नज़र आता है, ठीक है। तीसरी बात क्या है? तीसरी बात यही है कि दोस्तों यहाँ पर अब मोस्ट लाइकली जो पर कैपिटा इनकम होती है वो इस समय बढ़ना चालू कर देती है, लोगों की अर्निंग्स बढ़ जाती है। क्यों? बिकॉज जो पहले बाजार से पैसा निकल रहा था, रेपो रेट का मतलब क्या होता है, ये इंटरेस्ट रेट्स का मतलब क्या होता है? इंटरेस्ट रेट का मतलब यही है कि जो नोट पहले छापे गए थे उसको वापस जो है आरबीआई वो निकालना चालू करती है, सिस्टम से निकालना चालू करती है और अपने पास रखती है। लेकिन जैसे दोस्तों वो रेपो रेट को वो स्टॉप कर देते हैं या फिर रेपो, रेपो रेट को दोस्तों फिर कट करना चालू कर देते हैं, तो सिंपल बात है इंटरेस्ट रेट जैसे ही कट होती है उसके बाद से पैसा मार्केट्स में फिर आना चालू हो जाता है, इनफ्लो आना चालू हो जाता है। पहले जो आउटफ्लो हो रहा था वो इनफ्लो आना चालू हो जाता है एंड देन लोगों की अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज हो जाती है। तो इसलिए बजाज फाइनेंस सबसे बड़ा पिक लगती है। दूसरी बात क्या है कि कंपनी एक प्रूवन है। सबसे अच्छी बात तो यही है कि एक प्रूवन कंपनी है। आज करीबन कंपनी 4.36 लाख करोड़ की मार्केट कैप है, 37.98 के प्राइस टू अर्निंग पे ट्रेड करता है। लोग काफ़ी इसकी वैल्यूएशन पे सवाल उठा सकते हैं, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाजार उन कंपनीज को रिवॉर्ड करता है जहां पर ग्रोथ कांस्टेंट है। जहां पर ग्रोथ नहीं है उन कंपनीज को बाजार हाथ नहीं लगाता है, लेकिन जहां पर ग्रोथ है उसकी प्राइस टू अर्निंग भली थोड़ी सी एक्सपेंसिव भी क्यों ना हो, बाजार उसको प्रीमियम देने से बिल्कुल भी हिचकता नहीं है। तो पहली कंपनी बजाज फाइनेंस है। दूसरी कंपनी टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। अब देखिए टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट एक ऐसा बिजनेस है जो आई थिंक सदाबहार है। कुछ भी हो जाए लोग खाना पीना थोड़ी छोड़ देंगे, ऐसा थोड़ी कि लोग अपने खाने में नमक डालना छोड़ देंगे, ऐसा थोड़ी कि लोग चाय पीना छोड़ देंगे, नहीं, नहीं छोड़ेंगे। और इसके पास जो अलग-अलग टाइप के, देखिए कंपनी का बेसिकली काम क्या है, फूड और बेवरेजेस का, ठीक है। फूड के अंदर कंपनी के पास ऑलमोस्ट 90% ब्रांडेड, यहाँ पे ब्रांडेड सेल होती है, जो भी देखिए ब्रांड फूड्स होते हैं, और 10% नॉन ब्रांडेड। लेकिन बड़ी बात क्या है कि जब दोस्तों बाजार के अंदर हर चीज़ अच्छी होती है, राइट, लोगों की स्पेंडिंग, जैसे मैं बार बार कहता हूँ, देखो इकोनॉमी से आपको StockMarket को जज करना चाहिए। अगर इकोनॉमी स्ट्रांग है तो StockMarket स्ट्रांग है, इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं है तो StockMarket कभी स्ट्रांग हो ही नहीं सकता है। और वो कंपनीज दोस्तों जो सदाबहार होती है, सदाबहार का मतलब क्या है, जिनको ज़्यादा इन्फ्लेशन का भी असर नहीं पड़ता है। नमक मान लीजिए ना, नमक क्या है, नमक को अगर मान लीजिए कंपनी ने फॉर एग्जांपल सौ रुपये का नमक आता है, एक सौ बीस रुपये का भी कर दिया, तो क्या आप नमक नहीं खरीदेंगे? क्या खरीदेंगे ही ना, खाना खाना है तो नमक तो डालना ही पड़ेगा। चाय कितनी महंगी हो जाए लेकिन खरीद, जो जिनको चाय पीनी रहती है वो पी के रहेंगे, राइट। फूड है जो कंपनी के देखिए अलग अलग ब्रांड्स है, टाटा स्टारबक्स इसके अंदर आ जाता है, एट ओ क्लॉक कॉफ़ी आ जाती है, बहुत सारे इनके पास प्रीमियम ब्रांड्स हैं, राइट। तो ये ऐसे बिजनेस तो बिल्कुल बुल मार्केट में सबसे ऊपर रहते हैं, बढ़िया करते हैं। रिटर्न्स की बात करता हूँ मैं कंपनी की, तो रिटर्न्स कंपनी ने 4073% के डिलीवर करें। जी कंपनी करीबन 80,000 करोड़ की मार्केट कैप की हो चुकी है और मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द 1 लाख करोड़ की मार्केट कैप का भी जो लेवल है ये टच करने वाली है। पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने जो रिटर्न्स डिलीवर करे हैं वो 20.39% के, बहुत ज़्यादा नहीं है बट स्टिल 20% के रिटर्न्स भी बढ़िया है, ये आपको पता होना चाहिए। और पिछले पाँच साल में कंपनी ऑलमोस्ट 229% से ज़्यादा के रिटर्न्स डिलीवर कर पाई है। यहाँ पर भी बात सेम है, ग्रोथ इज कांस्टेंट. देखिए ग्रोथ होनी चाहिए कोई भी कंपनी की, ग्रोथ अगर मिसिंग है तो फिर दोस्तों कंपनी के अंदर पैसा बनना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन जहाँ पर ग्रोथ है वहाँ पर बिल्कुल आपको पैसा बनता हुआ नजर आएगा। ज़रूर देखिए ये कंपनी एक ऐसी कंपनी रही थी जिसने शुरुआत में बहुत रिटर्न्स डिलीवर नहीं करे, लेकिन देखिए मैनेजमेंट का भी आपको बिल्कुल सराहना पड़ेगा, बिकॉज ये जो लंबा कंसोलिडेशन था, ऐसा नहीं था कि स्टॉक में ग्रोथ नहीं हो रही थी, साइडवेज ग्रोथ थी, बहुत बड़ी ग्रोथ नहीं थी, बट उसके बाद जब चलना चालू किया तो आप देख सकते हैं किस प्रकार की तेज़ी देखने को मिली। आज स्टॉक जरूर 66.32 के प्राइस टू अर्निंग पे ट्रेड करता है, बट मार्केट स्टिल इसको वैल्यूएशन देता है, बिकॉज इन सब के ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पर ऑलवेज ऑलवेज ध्यान रखिए, जितना कंज्यूमर के पास पैसा होगा उतनी ज़्यादा स्पेंडिंग होगी, उतना ज़्यादा इनके सेल्स बढ़ती जाएगी। बट हाँ, कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे ही हैं जो पहले जितने बिकते थे उतना ही बिकेंगे, उसमें ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। जैसे मैंने इनका एग्जाम्पल, सबसे क्लासिक एग्जाम्पल है वो है नमक का, ठीक है। नमक कोई ज़्यादा से ज़्यादा कितनी एक ही थैली लेता है, नमक तो जितना पहले यूज़ हो रहा था उतना यूज़ होगा। लेकिन अब बड़ी बात क्या है, जो बाकी के इनके प्रोडक्ट्स हैं फूड्स के, जो अलग अलग आ जाते हैं, जिसमें इनके पास टी के जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स हैं, उनकी बिक्री और बढ़ जाती है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ध्यान रखिए कि ऐसी कंपनी के ऊपर फोकस करना चाहिए जिनका बिजनेस सिंपल हो, समझ में आता हो, हमको पता है कि क्या कर रही है, और बिल्कुल जब बाजार में तेज़ी होती है तो ये कंपनीज बहुत बढ़िया करती है। अगली कंपनी है D Mart, Avenue Super Mart. Avenue Super Marts ने पिछले एक महीने में करीबन 21-22 परसेंट के रिटर्न्स है। लास्ट छः महीने में काफ़ी स्लो रहा है। पिछले एक साल में रिटर्न्स बहुत कम है, 17-18 परसेंट के हैं। पिछले पाँच साल में stock almost 173 percent and overall returns की बात करता हूँ तो 562 परसेंट के रिटर्न्स कंपनी ने डिलीवर करें। अब ये भी दोस्तों करीबन 2.66 लाख करोड़ की मार्केट कैप पे है और करीबन कंपनी प्राइस टू अर्निंग की अगर मैं बात करता हूँ तो 111.92, यानी काफ़ी एक्सपेंसिव स्टॉक है, बट स्टिल अगेन वैल्यूएशन पे ज़्यादा चिंता मत करिए। वो कंपनीज अच्छी है जिनकी वैल्यूएशन भली हायर लगती हो आपको, लेकिन अगर कंपनी का बिजनेस बढ़िया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्केट्स प्रीमियम देता है, राइट। क्योंकि ये बात समझिए ना, बाजार ओवरऑल करेक्ट हो गया, बाजार को जितना करेक्ट होना था हो चुका, राइट। अब तो बाजार ने रिकवरी दिखा दी है, लेकिन याद रखिए जो जब उस करेक्शन के अंदर भी ये स्टॉक ज़्यादा करेक्ट नहीं हो पाए, जब उस समय भी इनके प्राइस टू अर्निंग या फिर वैल्यूएशन जो हम कहते हैं वो नहीं नीचे जा गई, क्यों? बिकॉज इनके बिजनेस पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। अब एवेन्यू सुपर मार्केट्स को लेकर अगर मैं बात करता हूँ तो क्योंकि कंपनी देखिए सुपर मार्ट्स के बिजनेस, सुपर मार्केट्स के बिजनेस में है, दिक्कत ज़रूर आई है, दिक्कत आई है इनके बिजनेस को इन्फ्लेशन के कारण, लेकिन अब क्या हो रहा है, पॉजिटिव बात समझिए, रीज़न समझिए इनके बढ़ने का, इन्फ्लेशन डाउन आ रहा है, राइट। आज जो हमारा इन्फ्लेशन है, राइट, वो कितना डाउन हो चुका है, चार परसेंट जो आरबीआई का टारगेट है उसके बिल्कुल नज़दीक हम अब आ गए हैं, फोर पॉइंट वन परसेंट है, राइट। तो अगर फोर पॉइंट वन परसेंट इन्फ्लेशन है, इसका मतलब क्या है कि इस पूरी कंपनी ने, इस पूरे डी मार्ट ने जितना दोस्तों बुरा समय देखना था वो ऑलमोस्ट देख लिया, राइट। अब क्योंकि देखिए लगातार इन्फ्लेशन का भी जो डेटा निकल के आता है वो डाउन है, इन्फ्लेशन भी नीचे आता जा रहा है। दूसरी बात क्या है कि अब जब इन्फ्लेशन नीचे आता है तो फिर सिंपल बात है, रिटेल स्पेंडिंग, कितना पैसा आदमी एक खर्च कर रहा है उसकी भी बात आप समझिए वो बढ़ेगा, बिकॉज जो प्रोडक्ट्स पहले महंगे बिक रहे थे वो हो सकता है कि थोड़ा बहुत प्राइस में उनके डाउन आए, लेकिन फिर जो पैसा बच रहा है वो ऐसा थोड़ी है कि कोई आदमी नहीं जो पहले नहीं खरीद पाता था जो चीज़ें वो भी खरीदेगा, राइट। तो ये बिल्कुल समझिए, एक इकोनॉमी में या फिर इकोनॉमिक्स में आपको बताता हूँ, इकोनॉमिक्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है सुपीरियर और इंफीरियर गुड्स। इंफीरियर गुड्स खरीदे जब जाते हैं जब बहुत ज़्यादा दोस्तों महंगाई हो, ठीक है, क्योंकि उस समय सुपीरियर गुड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन जब सुपीरियर गुड्स तब बाय किए जाते हैं जब महंगाई कम हो और आदमी के पास पैसा हो, और जब आदमी के पास पैसा होगा तो खर्च तो वो करेगा ही, राइट। ऐसा थोड़ी कि पूरा बचा के रखना है, लेकिन जब खर्चा होगा तो एग्जैक्टली ऐसी कंपनीज डी मार्ट वाली, क्योंकि देखिए इनके पास मेजर प्रॉब्लम क्या हो रही थी, ये जो पहले जितना डिस्काउंट दे रहे थे अपने कस्टमर को उतना डिस्काउंट नहीं दे पा रहे थे। सिंपल बात है, अगर आगे प्रोडक्ट्स बहुत महंगे निकल के आएंगे, उधर उधर इन्फ्लेशन का असर पड़ेगा, तो इनको भी तो प्राइस थोड़ा सा पास ऑन करना पड़ेगा। एग्जैक्टली वही कंपनी कर रही थी, लेकिन अब क्योंकि इन्फ्लेशन नीचे आ रहा है तो हो सकता है कि जो पहले प्रोडक्ट बहुत महंगा बिक रहा था वो थोड़ा सा कम बिके, राइट। तो इसके कारण होगा क्या, और भी दोस्तों यहाँ पे लोग आना चालू होंगे, बिकॉज याद रखिए जब थोड़ा सा महंगाई होती है तो फिर लोग थोड़ा सा पैसा बचाने की सोचते हैं, राइट। पैसा उस उधर खर्च नहीं करते जहाँ पर ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब पैसा होता है तो वहाँ पर भी खर्च होता है जहाँ पर ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि बहुत क्लासिक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, सिंपल, ठीक है। मान लीजिए आप एक पहले डी मार्ट नहीं जा रहे थे, आप जा रहे थे एक किराना शॉप। क्यों? बिकॉज प्राइजेस में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। डी मार्ट में आप जाते थे, फॉर एग्जांपल हम एक पेप्सी की बॉटल की बात करते हैं, ठीक है। पेप्सी की बॉटल डी मार्ट पे मिल रही थी सौ रुपये की, ठीक है, और आपको एक किराना वाला दे रहा था एक सौ पाँच रुपये का मान लीजिए, ठीक है, या फिर हम कह लेते हैं डी मार्ट दे रहा था नाइन्टी फाइव में और जो किराना वाला है वो सौ रुपये में दे रहा था। अब क्योंकि देखिए डी मार्ट भी पैसा जो है वो आपका ज़्यादा कम नहीं कर पा रहा था, मात्र पाँच रुपये का डिफरेंस था, तो आप हो सकता है कि किराने वाले के पास ही चले गए। लेकिन अब मान लीजिए इन्फ्लेशन जो है वो नीचे आ चुका है, अब वो किराना वाला सौ रुपये का नाइन्टी फाइव रुपीज़ में दे रहा है, कितने में दे रहा है? नाइन्टी फाइव में। लेकिन डी मार्ट वो ही अब आपको सेवेंटी रुपीज़ में भी ऑफर करने को तैयार है। क्यों? बिकॉज डी मार्ट के पास वो कैपेसिटी है, डी मार्ट के पास वो पावर है कि वो बल्क में खरीद के सेवेंटी रुपीज़ में भी अगर बॉटल बेचेगा ना पेप्सी की, तब भी वो पैसा बना लेगा। लेकिन छोटे किराने शॉप्स के पास इतनी ताकत नहीं है कि अगर वो अगर उसको मान लीजिए मिल रही है एटी रुपीज़ की, तो कम से कम वो नाइन्टी पे बेच सकता है, नाइन्टी फाइव पे बेचेगा। लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि एटी से कम सेवेंटी पे बेच देगा। और डी मार्ट वाले को कितने पे मिल रही है, मान लीजिए अस्सी की बॉटल जो किराने वाले को मिल रही है, डी मार्ट को थोड़ी अस्सी में बेचेगा, डी मार्ट को तो वो साठ में भी बेचेंगे। और डी मार्ट दस रुपये का ही भले प्रॉफिट जहाँ पर रखे, दस रुपये का ही मार्जिन रखे, लेकिन स्टिल ज़्यादा कमाएगा। क्यों? बिकॉज ये बल्क में बेचते हैं और कस्टमर्स भी बल्क में आते हैं, राइट। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि इन्फ्लेशन किस तरह से बिजनेस को हिट करता है। इन्फ्लेशन जब दोस्तों हिट करता है तो जब पास ऑन नहीं कर पाती है कंपनीज अपने प्रोडक्ट्स के प्राइजेस को, तो इन सब कंपनी, सुपर मार्केट जैसी कंपनीज का दिक्कत आता है। लेकिन स्टिल जब इन्फ्लेशन नीचे आता है तो ऐसी कंपनीज ही बढ़िया फिर वापस करती है और करा भी है, राइट। ऐसा नहीं है कि आज की बात है, कंपनी लगातार कर रही है। दूसरी बात क्या है कि लगातार दोस्तों अपनी जो ये नई नई सुपर मार्केट्स ओपन करते जा रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि अपने मार्जिन को ही मेंटेन कर लेते हैं, बिकॉज जितना ज़्यादा इनके पास स्टोर्स होगा उतना मार्जिन आपको दोस्तों संभलते हुए नजर आएंगे। हाल फिलहाल में कंपनी के मार्जिन पे काफ़ी हिट हुआ था, सिंपल था रीज़न इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन जब दोस्तों काफ़ी हायर होता है तो फिर बहुत दिक्कत होती है उसको, आ, यहाँ पर कम प्राइस जो प्रोडक्ट्स हैं उसको बहुत कम प्राइस पे देना, फिर वहाँ पे थोड़ा सा आपको बढ़ाना पड़ता है एंड डेफिनेटली फिर बिजनेस उस तरीके से ग्रो नहीं कर पाता है, सेल्स में भी आपको डिक्लाइन देखने को मिला। लेकिन जैसे इन्फ्लेशन कम होगा वैसे ही दोस्तों ये जो पूरा बिजनेस है वो फिर से ग्रोथ पे आ जाएगा। अगला आता है दोस्तों I D F C first bank. अब I D F C first bank बहुत बढ़िया किया है पिछले एक महीने में, पिछले छः महीने में अगर देखा जाए तो तीस परसेंट के returns I D F C first bank ने डिलीवर करें। अब इसको क्यों चूज़ किया, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। देखिए I D F C first bank देखा जाए तो ज़रूर रिटर्न्स के मामले में बहुत ही सुस्त शेयर रहा है, रिटर्न्स नहीं इन्वेस्टर्स को डिलीवर कर पाया मात्र पंद्रह परसेंट के, बट स्टिल अब लग रहा है कि हाँ यहाँ से बढ़िया करेगा। देखो सबसे बढ़िया बात क्या होती है ना कोई भी बैंक्स की, कि बैंकों के लिए कोई ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम नहीं होती है। बैंकों के लिए क्या है, भले आज इंटरेस्ट रेट्स भी बढ़ रहा है तो इनके लिए कोई नुकसान थोड़ी है। इंटरेस्ट रेट जितना बढ़ेगा उससे क्या इनको रेट ज़्यादा, इनको और ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर पैसा मिल जाएगा। जो भी ये पैसा आपको दे रहे हैं फॉर एग्जांपल लोन पे, तो उस पर ज़्यादा इंटरेस्ट मिल जाएगा। इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा तब भी इनको कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज ज़्यादा लोग लोन लेने के लिए आएंगे। जितना दोस्तों सस्ता इंटरेस्ट होगा उतने ज़्यादा लोग आएंगे। लेकिन ज़रूर जब इंटरेस्ट रेट बढ़ती है तो जो लोन की वैल्यू होती है वो कम हो जाती है, लोन जितने डिसबर्स हो रहे थे उतने कम हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही दोस्तों इंटरेस्ट रेट कम होती है वैसे ही लोन ज़्यादा बिकने चालू हो जाते, लोन ज़्यादा मतलब लोग लेना चालू कर देते हैं एंड देन बैंक्स बढ़िया कर जाता है। सिंपल रीज़न है और वही एग्जैक्टली हो रहा है। I D F C first bank का भी दोस्तों जो लगातार नंबर्स निकल के आ रहे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। मतलब कंपनी की लगातार दोस्तों जो इंटरेस्ट से इनकम होती है वो लगातार बढ़ रही है, ये सबसे अच्छी बात है। जो ओवरऑल बैंक एक रेवेन्यू कमाता है वो भी लगातार यहाँ पर ग्रो कर रहा है, कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं आया, राइट। भले यहाँ पर लगातार रेपो रेट बढ़ रहे थे बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पर बैंक्स के रेवेन्यूज़ में डिक्लाइन देखने को मिला, वो लगातार बढ़ ही रहा था और एग्जैक्टली वो ही दोस्तों स्टॉक पे भी असर डाला है। पिछले या फिर कहूँ इस साल की शुरुआत से ओवरऑल स्टॉक ने करीबन thirty two thirty three percent के रिटर्न्स डिलीवर करे और लगातार दोस्तों यहाँ पर तेज़ी में, ऐसा नहीं है कि तेज़ी जो है वो सिर्फ अभी अभी में देखने को मिली है। क्यों? नंबर्स की तेज़ी देखने को मिली है, नंबर्स अच्छे निकल के आए, ऐसा नहीं कि ऑपरेटर ड्रिवन है, राइट। और I D F C first bank मुझे लगता है कि इस अच्छी तेज़ी के अंदर बिल्कुल बिल्कुल पार्टिसिपेशन करेगा करेगा हंड्रेड परसेंट करेगा। क्यों करेगा? बिकॉज़ यहाँ से कंपनी ग्रो कर रही है। दूसरी बात क्या है कि जो बैंक की मैनेजमेंट है उनकी तरफ से जो बातें कही गई है वो भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और जैसा मैंने कहा कि देखिए कोई भी बैंक है उसके लिए अच्छा है कि इंटरेस्ट रेट कम होंगे तो ज़्यादा लोन्स यहाँ पर जाएंगे। दूसरी बात क्या है, जिनके पास ज़्यादा पैसा है वो बिल्कुल यहाँ पर अपना पैसा बैंक में जमा करवाने आएंगे, यानी जो डिपॉजिट रेट है वो भी बढ़ेगी। क्यों? बिकॉज बैंक्स बहुत बार अच्छा इंटरेस्ट भी पे कर देते हैं। अभी जैसे कि देखिए इंटरेस्ट रेट में वैसे तो जब ज़्यादा इंटरेस्ट रेट्स होती है, जब ज़्यादा यहाँ पर लोगों को लोन जिसमें इंटरेस्ट बढ़ता है, लेकिन हाँ इंटरेस्ट रेट एफडी के अंदर भी इंक्रीज हो जाती है। बट बड़ी बात यही है कि हाँ यहाँ से जो लोन डिसबर्समेंट है उस पर ज़्यादा असर पड़ेगा, वो ज़्यादा बढ़ना चालू कर देंगे। अभी ज़रूर रेट कट नहीं हुई है, रेट कट होगी तब उसका असर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ से मुझे लगता है कि बैंक्स के लिए एक अच्छा पूरे तरीके से रूम सेट हो चुका है और ये बढ़िया करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से जितना बैंकिंग सिस्टम को ख़राब करना था मुझे लगता है कि ख़राब कर चुके, और आई थिंक अब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बैंक्स तो जिस तरीके से मजबूत हैं लास्ट एक दो सालों के अंदर, और आप खुद समझिए ना पूरे ग्लोबल बैंकिंग सिस्टम की जो हालत है, इंडिया इस प्रकार से खड़ा हुआ था कि कोई भी बैंक्स का डूबने का भी बात निकल के नहीं आया, सब बैंक्स ने बढ़िया किया। तो आई थिंक एक स्ट्रॉन्ग पेडिग्री वाली बैंक्स थी। ज़रूर देखिए I D F C first bank एक थोड़ा सा रिस्की बेट हो सकता है, रिटर्न्स हो सकता है कि उस प्रकार के ना डिलीवर कर पाए स्टिल, बट स्टिल मुझे लगता है कि एक बार रिस्क लेना अच्छी कंपनी में तो बनता ही है और I D F C first bank पर नज़र रखनी चाहिए। लास्ट इज़ इन्फो एज। अब इन्फो एज क्यों? इन्फो एज को देखिए पिक करने का रीज़न साफ साफ है कि जिस तरीके से दोस्तों आईटी में स्लो डाउन देखने को मिला, जब बढ़िया हो जाता है सब कुछ तो याद रखिए आईटी कंपनीज ही होती है जो सबसे बूम पे चलती है। और जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आईटी के अंदर हायरिंग इंक्रीज होगी, राइट, हायरिंग इंक्रीज होगी, इन्फो एज का बिजनेस अपने आप बढ़ जाएगा। आईटी के अंदर अभी आपको स्लो डाउन देखने को मिला है, फंडिंग का क्रंच देखने को मिला है, लेकिन जैसे वो दोस्तों वापस फंडिंग लाइन पे आएगी इन्फो एज बढ़ जाएगा। तो इनके लिए तो बहुत ही विन विन सिचुएशन होती है, मैंने हमेशा ये देखा है। अब मान लीजिए इनका एक नौकरी वाला जो बिजनेस है वो बढ़िया नहीं कर रहा है, इनके पास कितने बिजनेस है, 99 एकर्स, जीवन साथी, ये सब भी बढ़िया करते हैं। दूसरी बात जो ये इन्वेस्ट करते हैं स्टार्टअप्स के अंदर वो तो अपने आप में पैसा बना के देता ही है, लेकिन अब जैसे मैंने कहा कि जैसे ही दोस्तों वापस से पूरा स्टार्टअप वापस से फ्लेवर में आएगा, वैसे ही ये सारी जो कंपनीज है इन्फो एज वो बढ़ना चालू कर देगी। तो आई थिंक इन्फो एज तो बहुत ही दमदार कंपनी है, भले अभी एक लॉस मेकिंग है बट स्टिल सबकी नज़र रहती है इसके ऊपर और नज़र रहनी भी चाहिए। एक बहुत बेहतरीन कंपनी है, आई थिंक एक फ्यूचरिस्टिक कंपनी है, ज़रूर अभी लॉस में है लेकिन स्टिल मुझे लगता है कि रिटर्न डिलीवर करेगी। इसलिए आप लास्ट एक महीने में देखिए अट्ठारह परसेंट, लास्ट छः महीने में पाँच छः परसेंट के रिटर्न डिलीवर करें और आई थिंक एक बॉटम क्रिएट हो चुका है जिससे तेज़ी जो है वो बनना चालू हो जाएगी इन्फो एज के अंदर। तो इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली बढ़िया लगा होगा। Thank you friends watching.